नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे UPTET EXAM के लिए पर्यावरण अध्ययन का मॉडल पेपर, जो कि ये एग्ज़ाम 23 जनवरी 2022 को आयोजित किया जाना है। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी download कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों Unacademy आप सभी learners के लिए एक एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटी ले रहा है, जो कि Unacademy subscription से अपनी तैयारी की प्लानिंग कर रहे हैं। Unacademy सभी learners को ऑफ़र कर रहा है बारह प्लस दो फ्री subscription, यानी कि इसका मतलब है कि अगर आप 12 महीने का UPPSC या फिर UP triple S C exam का subscription लेते हैं तो 2 महीने का subscription आपको मुफ्त मिलेगा। कृपया सभी learners जो है जल्दी ही कम्युनिकेट करें और ऑफ़र ये आपका वैलिड रहेगा 17 से लेकर के 19 जनवरी 2022 तक। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और यदि आप subscription लेते समय हमारा रेफरल कोड यूज़ करेंगे Examlearner, जो कि नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, तो आपको 10% का discount भी देखने को मिलेगा। और साथ में जो है Unacademy पर UPPSC या UP triple S C exam की यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके जो भी डाउट्स हैं जो है यहाँ पे आप स्पेशल क्लास जो कि मैराथन है दिन भर ये आपका चलाया जा रहा है, तो अपने डाउट्स को जो है यहाँ पे आके क्लियर कर सकते हैं। तो नीचे इसका भी लिंक दे दिया गया है, वहाँ पे जाके आप ज्वाइन करके आप जो है अपने डाउट्स को या फिर जो भी आपका एग्ज़ाम से रिलेटेड क्वेश्चन होगा आप जो है सभी कन्फ्यूजन को दूर कर सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों पहला जो प्रश्न है आप देख सकते हैं, सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश निम्नलिखित में से किस एक से भी होकर यह गुजरता है। तो चार विकल्प है आपके सामने। तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा ये ऑप्शन राजस्थान से, सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश रेखा राजस्थान से होकर गुजरती है। आप मैप में देखेंगे भारत के तो सिक्किम और राजस्थान जो है एक ही अक्षांश रेखा पर जो है अवस्थित हैं। अगला जो प्रश्न है, बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से पुकारा जाता है? तो यहाँ पे बी विकल्प सही हो जाएगा पद्मा।
गंगा ये आपका हरिद्वार में मैदानी भागों में प्रवेश करती है और झारखंड के सीमा पर स्थित राजमहल की पहाड़ी के उत्तर की ओर प्रवाहित होती हुई ये पश्चिम बंगाल के फरक्का नामक स्थान पर यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है और यहाँ इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। तो पूछा गया बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? पद्मा के नाम से। और गंगा नदी की कुल लंबाई देखा जाए तो 2525 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। अगला प्रश्न है, उत्तरी गोलार्ध वर्ष का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? तो यह है 21 जून। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उत्तरी गोलार्ध में जो 21 जून को वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है, वहीं दक्षिणी गोलार्ध में देखा जाए तो 22 दिसंबर को सबसे बड़ा दिन होता है, यानी कि अपोजिट होता है। यदि उत्तरी गोलार्ध में 21 जून को जो है सबसे बड़ा दिन होगा तो दक्षिणी गोलार्ध में जो है 22 दिसंबर को सबसे बड़ा दिन होगा और वहीं जो है 22 दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी और 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को निर्विरोध संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया। तो अस्थायी पूछा गया है यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएगा और अस्थायी पूछा जाता तब डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा सही हो जाता। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किस एक का कथन है कि संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, doctor B Bhimrao Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar ने यह स्वीकार किया था कि संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है तथा यह एकीकृत और संघात्मक दोनों ही है। तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य शामिल किया गया? तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर। भारतीय संविधान के भाग चार ए के तहत और अनुच्छेद देखा जाए तो इक्यावन ए जोड़कर इसके अंतर्गत नागरिकों के मूल कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा शामिल किया गया था, जो कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर यह आधारित था। अगला प्रश्न है, भारत का नियंत्रक एवं महालेखाकार निम्नलिखित में से किसका एक मित्र एवं मार्गदर्शक होता है? तो डी ऑप्शन से होगा लोक लेखा समिति का। लोक लेखा समिति की कार्यवाही की मध्यस्थता नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग करते हैं। इस प्रकार वे इस समिति के मित्र एवं मार्गदर्शक होते हैं। और लोक लेखा समिति में पूछा जाता है कुल कितने सदस्य होते हैं, तो 22 सदस्य होते हैं। इसमें 15 सदस्य लोकसभा से और 7 सदस्य राज्यसभा से होते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की पदधारण अवधि है।
तो यह आठ वर्ष, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अधिनियम 1975 के तहत लोकायुक्त अथवा उप लोकायुक्त की पदधारण अवधि उसके पदधारण करने की तिथि से छः वर्ष निर्धारित थी, लेकिन यह वर्ष 2012 में उत्तर प्रदेश लोकायुक्त और उप लोकायुक्त संशोधन अधिनियम 2012 के द्वारा इसकी पदधारण अवधि को छः वर्ष से बढ़ाकर आठ वर्ष कर दिया गया है। तो अब यह आठ वर्ष हो गया है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य की राजभाषा या भाषाएँ अपनाने की प्रक्रिया है? तो यह है अनुच्छेद 345, सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और इसमें किसी राज्य का विधानमंडल और उस राज्य में प्रयोग होने वाली भाषाओं में से किसी एक का राजभाषा के रूप में प्रयोग कर सकेगा। जबकि यहाँ पे आर्टिकल थ्री फोर थ्री दिया गया, ये संघ की राजभाषा के संबंध में है, और थ्री फोर फोर ये आपका इसमें राजभाषा के संबंध में आयोग तथा संसद की समिति का गठन है, और थ्री फोर सिक्स जो दिया गया है इसमें दो राज्यों के बीच पत्रादि की राजभाषा का प्रयोजन है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किस देश के राजनीतिक नेतृत्व को प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है? तो यह है चीन। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। चीन के राजनीतिक नेतृत्व को प्रिंसलिंग नाम से जाना जाता है क्योंकि शासक कम्युनिस्ट पार्टी में पदानुक्रम से सर्वोच्चता निर्धारित होती है। अगला प्रश्न है, सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को कहते हैं? तो यह कहलाता है ओलेरीकल्चर। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और ओलेरीकल्चर के अंतर्गत सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के उत्पादन का अध्ययन किया जाता है। फ्लोरीकल्चर ये आपका फूलों से संबंधित है, पोमोलॉजी फलों से संबंधित है, और हार्टिकल्चर ये आपका बागवानी से संबंधित है। अगला प्रश्न है, मशरूम क्या है? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा ए ऑप्शन, कवक है यह। कुकुरमुत्ता यानी कि मशरूम एक कवक यानी कि फंगी होता है जिसका हम खाद्य पदार्थ के रूप में सब्जी बनाने में उपयोग करते हैं। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में कौन परजीनी पादप है? तो इसमें गोल्डन चावल, गोल्डन राइस, सी ऑप्शन सही हो जाए। गोल्डन राइस एक परजीनी या कह सकते हैं कि ट्रांसजेनिक पादप है जिसे जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से तैयार किया गया है और इसमें विटामिन ए पाया जाता है। गोल्डन राइस में आपका विटामिन ए मिलता है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा एक सत्य फल नहीं है?
तो इसमें सेब ये आपका सत्य फल नहीं है। जब फल के निर्माण में अंडाशय के अलावा कुछ अन्य भाग भी शामिल हों तो वह ऐसे फल को असत्य फल यानी कि फॉल्स फ्रूट कहते हैं। उदाहरण में सेब आ जाएगा, काजू आ जाएगा, नाशपाती, ये सभी असत्य फल की श्रेणी में आते हैं। तो सेब ऑप्शन में इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सतत विकास लक्ष्य 2020 के सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान इसमें है एक सौ सत्रहवां, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2020 में स्वीडन पहले स्थान पे है और भारत का रैंक इसमें है एक सौ सत्रहवां। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, लकड़ी काटने से। और अगला प्रश्न है, जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू कौन सा है? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन। जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन और यह कार्य विभिन्न स्तरों पर किया जाता है। और जैव विविधता आनुवंशिक, जाति, समुदाय व पारितंत्र के स्तर पर विभिन्न प्रकार के कार्य करके पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन करती है। आपको पहले भी बताया गया जैव विविधता शब्द का प्रयोग जो है किसने किया था? तो वाल्टर जी रोजेन ने किया था। और जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक उष्मन के फलस्वरूप निम्नलिखित में किसकी बारंबारता और प्रचंडता बढ़ रही है? तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। वैश्विक उष्मन यानी कि ग्लोबल वार्मिंग ये पृथ्वी पर जीवन के समक्ष सबसे गंभीर चुनौती है। और एक जो है संस्था है आईपीसीसी के अनुसार वैश्विक उष्मन से ग्लेशियर के पिघलने की दर बढ़ेगी, समुद्री जल स्तर में वृद्धि होगी, सूखा और बाढ़ की बारंबारता एवं तीव्रता में वृद्धि होगी, चक्रवात, तूफान, बवंडर आदि की जो है बारंबारता एवं तीव्रता में भी वृद्धि होगी। तो आपका डी विकल्प से हो जाएगा उपरोक्त सभी की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सबको पता होगा 16 सितंबर को। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने प्रति वर्ष 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। और वर्ष 2020 के विश्व ओजोन दिवस का मुख्य विषय यानी कि थीम जो था, यानी कि 35 years of ozone layer protection इसका थीम रहा है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पर्यावरण से संबंधित नहीं है? तो इसमें डी ऑप्शन आप दे सकते हैं, भारतीय सर्वेक्षण विभाग। भारतीय सर्वेक्षण विभाग ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण के लिए भारत सरकार का एक प्राचीनतम विभाग है और इसकी स्थापना सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में की गई थी और इसका संबंध पर्यावरण से नहीं है। बाकी विज्ञान और पर्यावरण केंद्र, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान, भारतीय वन्यजीव संस्थान, इन सभी का संबंध जो है पर्यावरण से है। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित जैव भंडारों में से कौन गारो पहाड़ियों पर फैला हुआ है? तो वह है नोकरेक, जो कि आपका ये मेघालय में है। नोकरेक जैव भंडार ये गारो पहाड़ियों पर फैला हुआ है, जबकि अगस्त्य मलाई जो दिया गया ये पश्चिमी घाट पर है और दिहांग दिबांग ये आपका अरुणाचल में, अपर सियांग और पश्चिमी सियांग व दिबांग घाटी में फैला हुआ है। और नंदा देवी ये आपका उत्तराखंड में है। अगला प्रश्न है, चिनार वन्यजीव विहार अवस्थित है, तो यह केरल में है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। और अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भोपाल में यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री से जो गैस रिस गई थी वह थी, तो आप सभी को पता होगा भोपाल गैस कांड, तो उसमें एम आई सी गैस था, यानी कि मिथाइल आइसोसाइनाइड। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और यह घटना आपका जो है दो से तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था और ये आपका मध्य प्रदेश के भोपाल में भोपाल जो है कांड हुआ था, जिसमें एम आई सी गैस का रिसाव हो गया था। और इसी से रिलेटेड है आपका चेरनोबिल त्रासदी, और ये आपका यूक्रेन में हुआ था चेरनोबिल त्रासदी, जो कि उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। तो ये दोनों महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। आपका भोपाल गैस कांड पूछा जाए कब हुआ था, तो दो से तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। और इसमें कौन सी गैस की रिसाव हुई थी, तो मिथाइल आइसोसाइनाइड यानी कि एम आई सी गैस का रिसाव हुआ था। अगला प्रश्न है, विटामिनों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें डी ऑप्शन देख सकते हैं आप, विटामिन के दिया गया है, जल में घुलनशील विटामिन है, तो ये आपका सही नहीं है। विटामिन ए, डी, ई और के ये वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं, जबकि विटामिन बी और सी ये जल में घुलनशील होते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्या है, ये सही नहीं है। अगला प्रश्न, मानव आहार में पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से निम्नलिखित रोग हो जाता है, तो वह होता है beri beri. B option, sorry D option यहाँ पे सही हो जाएगा। मानव आहार में पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से बेरी बेरी रोग हो जाता है।
अगला प्रश्न देखते हैं कि 1 से 15 फरवरी 2021 के मध्य राष्ट्रीय जनजातीय पर्व आदि महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने किसे आयुष्मान भारत या प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है? तो इनका नाम है doctor R S Sharma. D option यहाँ पे सही हो जाएगा। जनवरी 2021 में ट्राई के पूर्व अध्यक्ष आर एस शर्मा ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी कि एनएचए के द्वारा कार्यान्वित की जाने वाली आयुष्मान भारत योजना के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी, जिसे कहते हैं सीईओ, नियुक्त हुए हैं और इस पद पर वह इंद्रभूषण का स्थान लेंगे। अगला क्वेश्चन है, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है तेरह फरवरी को। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दस फरवरी दो हज़ार इक्कीस हयात रेजेंसी होटल मुंबई में संपन्न फेमिना मिस इंडिया 2020 का खिताब किसने जीता है? तो इनका नाम है मानसा, जो है ये वाराणसी से हैं। तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। दस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को फेमिना मिस इंडिया 2020 सौंदर्य प्रतियोगिता का आयोजन हयात रेजेंसी होटल मुंबई में संपन्न हुआ और इस प्रतियोगिता में मानसा वाराणसी ने जो है फेमिना मिस इंडिया 2020 का खिताब जीता है। और अगला जो प्रश्न है और ये अंतिम क्वेश्चन है, देश की पहली भूतापीय बिजली परियोजना कहाँ स्थापित की जाएगी? तो ये पूगा गांव में स्थापित किया जाएगा। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। फरवरी 2021 में प्रकाशित रिपोर्टों के अनुसार देश की पहली भूतापीय परियोजना पूर्वी लद्दाख, ये आपका लद्दाख में है, पूर्वी लद्दाख के पूगा गांव में स्थापित की जाएगी।